भाई करेले वालिया दे जा करेले, होए बांके नैना वालिया दे जा करेले। नहीं नहीं, गाना नहीं सुनाने आई मैं आपको, करेले की सब्ज़ी बनाने वाले हैं जल्दी से फटाफट, ठीक है। मैंने यहाँ पर 300 ग्राम करेले लिए हैं। भाई को गाना गा के नहीं बोला था, सिंपल सा बोल दिया था। हमने इनको अच्छे से धो लिया है और इनको पोंछ भी लिया है, मतलब ऊपर से ड्राई है इस समय ये। और अब मैं इनका छिलका इस तरीके से उतार दूंगी। आप, आप चाहें तो इस तरीके से पीलर से उतार सकते हैं या फिर नाइफ़ से इस तरीके से ग्रेट कर, मतलब अच्छे से जो होते हैं, क्या कहते हैं उसको, मतलब वो कतर के उतारते हैं ना, वो क्या बोलते हैं समझ नहीं आ रही मेरे को, याद नहीं आ रही यार। मतलब आपने छिलका उतार लेना है, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे ना आप वैसे उतार लो। और कुछ लोग तो वैसे इसका छिलका भी यूज़ करते हैं, मतलब इसको इसमें थोड़ा नमक डाल के छोड़ देते हैं और फिर इसको अच्छे से निचोड़ लेते हैं कस के, फिर इसका जो छिलका है वो तड़के में डाल देते हैं। पर मैं इसका छिलका यूज़ नहीं कर रही हूँ, आपको करना हो तो आप ऐसा कर सकते हो। यहाँ मैंने सारे करेलों को अच्छे से छील लिया है और अब इसमें इस तरीके से कट लगा देंगे। अंदर की जो साइड होती है ना, जहाँ से करेला थोड़ा सा झुका हुआ होता है, वहाँ से आपको कट लगाना है और इसके बीज इस तरीके से निकाल देंगे अंदर से। और ये देखिए इस तरीके से हम इसमें से सारा बीज निकाल लेंगे। इसके किनारे जो है ना जुड़े रहने चाहिए करेले के, वरना मसाला निकल जाएगा इसमें से। और ये जो बीज हैं इसको हम स्टफिंग में बाद में यूज़ करेंगे, इनको फेंकना नहीं है आपने। और यहाँ देखिए मैंने सारे करेलों में इस तरीके से कट लगा लिया और अब इसमें हम थोड़ा सा इसके ऊपर नमक छिड़क देंगे और इसको हम थोड़ा सा रब कर लेंगे। ऐसा करने से इसकी जितनी भी कड़वाहट होती है ना सारी वो निकल जाती है। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और इसको बस अभी मैंने इसे पानी से अच्छे से धो लिया है करेले को और छन्नी के ऊपर रख देंगे ताकि ये थोड़े से ड्राई हो जाएंगे, इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। और तब तक हम जल्दी से इसके लिए स्टफिंग की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने एक अम्बी ली है, उसको छीलकर इस तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे। अम्बी इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, क्योंकि जितनी मीठी है अम्बी आपको तो वो थोड़ी ज़्यादा डालनी पड़ेगी और खट्टी है तो आप थोड़ी कम डाल दीजिए। गला ना ख़राब कर लेना बस, बाकी तो सब ठीक है। और अब मैंने गैस पर एक पैन रख लिया है, इसमें एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे, एक छोटी चम्मच सौंफ डाल देंगे। आप इसमें सौंफ ज़रूर डालना, सौंफ का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच ही इसमें साबुत काली मिर्च डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पर हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच मैं कलौंजी डाल रही हूँ और कलौंजी डाल के भी इसे अच्छे से भून लेंगे। कलौंजी बाद में डाल रही हूँ क्योंकि ना ये बहुत जल्दी भुन जाती है। बस मुश्किल से एक मिनट लगा है और ये मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसको अच्छी तरह ना पीस देना। इसको हल्का सा दरदरा सा पीस लेंगे। ये देखिए हमने पीस लिया है और अब इसे कटोरी में निकाल लेंगे। और अब इसी पैन में एक चम्मच बेसन डाल रही हूँ और बेसन को भी हम हल्के फ्लेम पर यानी लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे।
बेसन हम क्यों डालते हैं, ये ना पकड़ के रखेगा सारे मसालों को, मतलब किसी भी तरह से करेलों को पकाओगे ना तो उसका मसाला नहीं निकलने देगा, ये अच्छे से पकड़ लेता है उनको। अब गैस पर फिर से कढ़ाई रख दी हमने, इसमें मैं दो से तीन चम्मच ऑयल डाल दूँगी। इसमें थोड़ा सा मैंने हींग डाल दी है और इसे हल्का सा भून लेंगे। जैसे ही हींग अच्छे से भुन गई है तो मैं इसमें एक प्याज डाल रही हूँ, बिल्कुल बारीक कटा हुआ, और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच लहसुन, आप चाहें तो बारीक काट के डाल दो या फिर पेस्ट डाल दो, जैसा भी आपके पास हो आप डाल सकते हो। एक छोटी चम्मच ही मैं इसमें अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ और अब इनको अच्छे से भून लेना है। जैसे कि हम अच्छे से गोल्डन कलर होने तक भून लेंगे ना तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आने वाला है। अब इसमें एक हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई, और साथ ही में ये जो करेले के बीज हमने निकाले थे ना इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी देगी मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं यहाँ पर, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। साथ ही आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर अम्बी डाल दी है जो हमने ग्रेट करके रखी थी ना वही, और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें पनीर डाल रही हूँ। इसमें 50 ग्राम पनीर को मैंने हल्का सा हाथ से क्रश कर लिया है और इसमें डाल दिया है। अब इसमें ये मसाला डाल देंगे जो हमने भून कर हल्का सा दरदरा पीस लिया था और इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा बस एक से दो पिंच गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ। वैसे तो इसे डालना ऑप्शनल है, इससे जो ये स्टफिंग है ना ये मीठी नहीं होगी, लेकिन जो खट्टे मीठे का टेस्ट आएगा ना हल्का सा बैलेंस कर देगा, वो बढ़िया लगेगा बहुत। अब इसमें ये बेसन भी डाल देंगे जो हमने भून के रखा था और इसे मिक्स कर लेंगे। और ये हमारी स्टफिंग हो गई है तैयार। अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ। धनिया आपको हल्का सा सूखा हुआ लग रहा होगा ना, क्योंकि मैंने इसको ना फ्रिज में रख दिया था काट के खुले में ही और ये थोड़ा ड्राई हो गया। अगर आपके पास ताज़ा हो तो आप ताज़ा ही डालना। अब इसे मैं इस प्लेट में निकाल लूँगी और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब हम ये करेला ले लेंगे और इसमें ये भर लेंगे इस तरीके से। हम चम्मच यूज़ नहीं करेंगे, हाथ से करेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा है। हाथ से ही अच्छे से काम हो पाता है किचन में, चम्मच वम्मच से नहीं होता। ये देखिए मैंने यहाँ पर करेले को अच्छे से भर लिया है और इसी तरह से हमने यहाँ पर सारे करेलों को अच्छे से भर लेना है। ये देखिए मैंने सारे करेले भर लिए और ये स्टफिंग हमारी बच गई है। इसको मैं किस तरह यूज़ करने वाली हूँ ना देखना आप, एकदम बढ़िया लगेगा। अब हम कढ़ाई में ना दो से तीन चम्मच ऑयल डाल देंगे।
मैं यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, जिसे पहले से ही गर्म करके ना ठंडा किया हुआ है।
और देखिए जैसे ये जो है ना ऑयल हल्का सा गर्म हो गया, मैंने इसमें एक एक करके करेले डाल दिए हैं और अब हम इन्हें ढक देंगे क्योंकि हम ये कच्चे हैं करेले। कुछ लोग वैसे भाप में पकाते हैं पर मैं तो डायरेक्ट बना देती हूँ, भाई जल्दी काम होना चाहिए, ठीक है ना। और अब हमने इसको ढक दिया। जब तक ये पकेंगे ना तब तक मैं आपको बताती हूँ कि मैं इसकी स्टफिंग का क्या करने वाली हूँ। मेरे पास आटा मला हुआ रखा था, मैंने उसमें से एक पेड़ी ले ली है और सूखे आटे से कोट करके इसे बेल लेंगे। थोड़ा मोटा ही बेल लेंगे, जैसे हम पराठा बनाते हैं ना स्टफ, ऐसे करने वाले हैं।
इसमें ये देखिए सारी हम स्टफिंग डाल देंगे और इसको चारों तरफ से इस तरह से उठाते हुए बंद कर लेंगे। और अब इसे सूखे आटे से कोट करेंगे और इसे बेल लेंगे। ये देखिए लग रहा है ना एकदम मस्त परांठा। ये जो स्टफिंग थोड़ी थोड़ी बाहर झाँकती है ना, ये बहुत अच्छी लगती है खाने में भी। और यहाँ पर मैंने तवा रख लिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे और इसके ऊपर ये परांठा डाल देंगे। और जैसे ही देखिए नीचे से सिक गया है, इसे पलट देंगे, फिर से पलटेंगे और इसके ऊपर घी डाल देंगे और इसे हल्का हल्का प्रेस करते ये और ये देखिए कितना बढ़िया से हमारा परांठा फूल रहा है, मस्त एकदम, मतलब अच्छे से दोनों तरफ से बढ़िया सा कलर आ जाए तो बस अब हम इसे उतार लेंगे। ये देखिए लग रहा है ना एकदम मस्त परांठा। और यहाँ देखो करेलों को भी देख लो एक बार भाई, करेलों को देखेंगे ना तो इस तरीके से हम इन्हें पलट देंगे, चिमटे की मदद से ना इस तरीके से इसे पलट देंगे। और अब इसे फिर से ढक देंगे ताकि दूसरी साइड से भी अच्छे से पक जाएंगे। और अब ये परांठा देख लेते हैं, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, मस्त एकदम परांठा। खाने में भी बहुत टेस्टी है। वैसे मेरे बच्चे सच बताऊँ ना, मैं करेले नहीं खाते, लेकिन मैंने उनको ये परांठा खिलाया ना तो उनको अच्छा लगा। और यहाँ देखिए हमारे इतनी देर में हमारे ये करेले भी सब तरफ से अच्छे से पक गए हैं। और ये देखिए थोड़े से आपको काले लग रहे होंगे ना, थोड़े से ओवर कुक हो गए हैं। मैं फ़ोन लेके बैठ गई थी कुछ देखने। और ये देखिए अच्छे से गल गए हैं, मैं काट के दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए इसकी स्टफिंग भी अंदर एज it is भरी हुई है, मतलब बिल्कुल भी स्टफिंग नहीं निकली है। आप किसी भी चीज़ में कुछ भी स्टफिंग करने वाले हो ना, उसमें अगर एक चम्मच बेसन भून के डाल दोगे ना तो उसकी स्टफिंग किसी भी तरह से बाहर नहीं निकलेगी। और ये देखिए हमारे बढ़िया से करेले बन के तैयार हो गए हैं। आप इसे रोटी, नान, परांठा किसी के साथ भी खाओगे ना मस्त लगेंगे। और अगर आप हमारी रेसिपी ट्राई करते हो ना तो ज़रूर बताया करो भी कैसी लगी, और हमारे चैनल को दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कर दिया करो। और साथ में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर दबा दो, उसमें ऑल दबा देना, ताकि उस जो मैं रोज़ नया वीडियो अपलोड करती हूँ ना उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा।